तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की हमारी दूसरी नई वीडियो को। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं HDFC और HDFC बैंक से रिलेटेड जो भी न्यूज़ या जो भी अपडेट है उससे रिलेटेड। एक वीडियो ऑलरेडी अपलोड हो चुकी है जिसमें हमने मिर्ज़ा इंटरनेशनल के डीमर्जर से रिलेटेड information provide की है। मिर्ज़ा इंटरनेशनल का रेड टेप के साथ डीमर्जर हो रहा है, तो जो भी डिटेल्स हैं सारी डिटेल्स हमने उस वीडियो में प्रोवाइड की हैं। आप इस वीडियो को भी हमारे चैनल पे जाके देख सकते हैं। HDFC की बात करें तो ये एक हाउसिंग फाइनेंस कंपनी है और इसके करंट प्राइस की बात करें तो पच्चीस सौ चौवन रुपये का हमें देखने को मिलता है। शेयर की बात करें तो सपोर्ट के आसपास जो है हमें अभी के समय में देखने को मिलता है। पच्चीस सौ चार रुपये की सपोर्ट लेके शेयर जो है पच्चीस सौ चौवन रुपये पे अभी के समय में ट्रेड कर रहा है। तो न्यूज या अपडेट क्या है? न्यूज और अपडेट हमें देखने को ये मिलती है कि एक बड़ा अमाउंट जो है कंपनी यहाँ पे इंक्रीज करने जा रही है। सत्तावन हज़ार करोड़ के अराउंड जो है कंपनी यहाँ पे Fund Raising जो है अपनी HDFC में करने जा रही है। HDFC का जो है दोस्तों HDFC बैंक के साथ डीमर्जर की भी बात चल रही है, तो वो डीमर्जर की अगर हम देखें तो वो भी जो है इस साल जून जुलाई तक उसके कंप्लीशन की पूरी पूरी संभावना हमें देखने को मिलती है। HDFC plans to raise R S सत्तावन हज़ार crore through private placement ahead of merger with HDFC bank, यानी कि दोनों का मर्जर होने वाला है HDFC और HDFC बैंक का, ये सभी को पता है। लेकिन मर्जर से ठीक पहले जो है सत्तावन हज़ार करोड़ का Fund Raising, कहने का मतलब ये है कितना बड़ा Fund Raising है आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। यहाँ पे अगर हम देखें तो HDFC की आउटस्टैंडिंग बोरोइंग की अगर हम बात करें उधारी की, तो हमें जो है five point seven zero lakh crore के आसपास की देखने को मिलती है, यानी काफ़ी बड़ी बोरोइंग हमें देखने को मिलती है। यहाँ पे एडिशनल Fund Raising का मतलब यही है कि कहीं ना कहीं जो है जो इनका बिजनेस एक्सपेंशन है उसको जो है ये आगे जो है बूस्ट अपना करना चाह रहे हैं, उसमें जो है कुछ मजबूती हमें जो है देखने को, यानी कि मजबूती के लिए जो है यहाँ Fund Raising की बातें जो है सामने आ रही हैं। तो यहाँ पे क्या है कि HDFC ने अप्रूव कर दिया है Fund Raising का प्लान और सत्तावन हज़ार करोड़ की ये Fund Raising हमें देखने को जो है मिल सकती है। इसका अगर हम आगे देखें तो जैसा मैंने बताया कि इसका जो है मर्जर भी हो रहा है HDFC और HDFC बैंक का। तो जब मर्जर होगा तो आपको जो है अगर आपके पास HDFC के शेयर हैं तो आपको सेपरेटली HDFC बैंक के, यानी कि लास्ट में मर्जर के बाद जो कंपनी बन जाएगी वो जो है HDFC बैंक एक सिंगल हैंडेडली कंपनी जो कि ऑपरेट करेगी। और इनका जो है मर्जर इसलिए यहाँ पे ये कर रहे हैं कि सिंगल एंटाइटी जब बन जाएगी तो बेटर परफॉर्मेंस जो है कंपनी की देखने को मिल सकती है दोनों ही फील्ड में, चाहे वो बैंकिंग फील्ड में हो चाहे वो हाउसिंग फाइनेंस के फील्ड में हो।
और Fund Raising की बात करें तो इससे पहले फरवरी में पच्चीस हज़ार करोड़ का Fund Raising हमें जो है देखने को मिल रहा था और अभी जो है सत्तावन हज़ार करोड़ का Fund Raising जो है हमें कंपनी का देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे अगर हम डी मर्जर की, सॉरी मर्जर की बात जब हम कर रहे हैं तो डेट यहाँ पे इन्होंने दे दी है कि जून जुलाई में ये जून जुलाई तक जो है ये मर्जर जो है हो सकता है और आपको जो है HDFC के जो भी शेयर होल्डर हैं उनको जो है HDFC Bank के जो भी वहाँ पे रेशियो होगा, आपको HDFC के एक शेयर के बदले दो शेयर मिलते हैं या HDFC के तीन शेयर के बदले दो शेयर HDFC Bank के मिलते हैं, वो चीज़ देखने वाली होगी। उसके बारे में अभी कोई जानकारी जो है नहीं मिली है। तो यहाँ पे कंपनियाँ जो है अपने बिजनेस को बढ़ाने के लिए, बिजनेस को एक्सपेंड करने के लिए मार्केट में जो है एक बूस्टर डोज जैसी चीज़, मतलब आपने सुना होगा कोविड में बूस्टर डोज, तो उसी तरह से हम देखते हैं जैसे मार्केट में जो है मंदी जैसी हालत है, शेयर जो है पिटे पड़े हैं, तो इस तरह की चीज़ों से जो है कहीं ना कहीं एक बूस्टर डोज टाइप की जो है कंपनी में, कंपनी के बिजनेस में जो है लगती हुई हमें देखने को मिल जाती है। इसलिए कंपनी जो है अपना Fund Raising करती हैं अपने बिजनेस को एक्सपेंड करने के लिए, उनको जो है बूस्ट करने के लिए। तो जब हम HDFC की बात कर रहे हैं तो HDFC Bank को भी हम कैसे भूल सकते हैं, क्योंकि आगे जाके दोनों कंपनियों को जो है एक ही हो जाना है। तो यहाँ पे जो है अगर आप HDFC को बाई करते हैं तो कर सकते हैं, क्योंकि आपको जो है जो भी उसका रेशियो होगा, यहाँ पे बस आपको एक चीज़ ध्यान में रखनी है कि जब भी इसकी डेट आएगी तो आपको देखना होगा कि HDFC Bank के कितने शेयर पे आपको H D F sorry H D F C के कितने शेयर पे आपको HDFC Bank के कितने शेयर मिल रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए अगर आपको तीन शेयर पे HDFC Bank के दो शेयर मिलते हैं और अगर आपके पास जो है पाँच शेयर हैं या फिर सात शेयर हैं, तो आपको जो है उस हिसाब से कैलकुलेट करके जो है अपना चलना है कि अगर आपको मतलब जो भी अनुपात होगा उस उसके मल्टीप्लाई में आपको जो है शेयर रखने हैं। मान लीजिए तीन शेयर पे दो शेयर आपको मिलेंगे, या फिर जो है HDFC के एक शेयर पे दो शेयर आपको जो है HDFC Bank के मिलेंगे, तो उस हिसाब से जो है आपको कैलकुलेट करके अपना जो है शेयर अपने जो है होल्डिंग्स में रखने हैं। HDFC Bank की बात करें तो पंद्रह सौ साठ रुपये का करंट प्राइस हमें कंपनी का देखने को मिल रहा है। ये शेयर भी जो है अपनी सपोर्ट ले चुका है पंद्रह सौ बीस रुपये के, पंद्रह सौ बीस, पंद्रह सौ तीस रुपये के आसपास, और अभी जो है बीस तीस रुपये अपनी सपोर्ट से ऊपर ट्रेड कर रहा है। काफ़ी अच्छा लेवल है एंटर करने के लिए। जो लोग भी जो है इंटरेस्टेड हैं किसी भी बैंक को अगर बाई करना है तो सबसे बड़े बैंक को जो है पकड़िए, और सबसे बड़ा बैंक कौन सा है किसी से छुपा नहीं है, HDFC Bank जो है सबसे बड़ा प्राइवेट बैंक है। तो HDFC Bank जो कि सपोर्ट के आसपास है उसको आप बाई कर सकते हैं। मर्जर का भी फ़ायदा जो है आपको इस शेयर में देखने को मिल सकता है अगर आप जून जुलाई या उसके बाद तक इस कंपनी को होल्ड करते हैं। कंपनी के हाई की बात करें तो अभी हाल ही में जो है हमें सत्रह सौ रुपये तक कंपनी का प्राइस जो है जाता हुआ देखने को मिला था। अगर वहाँ से हम देखें तो एक सौ चालीस रुपये का डिस्काउंट हमें कंपनी में देखने को मिलता है, यानी कि अगर आप ऊपर के लेवल पर भी अगर देखें तो टेन परसेंट का आपको प्रॉफिट प्रोबेबिलिटी यहाँ पे बन जाती है अगर आप सत्रह सौ बीस रुपये का प्राइस भी जो है मान के इसमें चल रहे हैं। यहाँ का अगर सत्रह सौ रुपये का टारगेट भी आप अपना लेके चलते हैं। तो जो न्यूज़ थी, न्यूज़ मैंने बता दी, सत्तावन हज़ार करोड़ की Fund Raising HDFC में हुई है और वो भी सपोर्ट के आसपास है। आप जिसमें चाहे उसमें जो है अपनी बाइंग कर सकते हैं।